नमस्कार ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रगति अग्रवाल। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में ड्रग्स का काला कारोबार बेहद तेजी से पैर पसार रहा है। पुलिस ने शहर में बड़े पैमाने पर ड्रग्स की सप्लाई करने वाले एक दंपति को गिरफ्तार किया है। इस ड्रग्स तस्कर दंपति ने पुलिस से जो खुलासा किया है, उससे पुलिस के भी होश उड़ गए हैं। पुलिस ने दंपति के पास से ब्राउन शुगर की 1650 पुड़िया बरामद की, जिसकी कीमत 8 लाख रुपए से अधिक आंकी गई है। पुलिस के मुताबिक हर पुड़िया ब्राउन शुगर की कीमत 500 रुपए है। इसके अलावा यह दंपति हर पुड़िया का सर्विस चार्ज भी लिया करता था। ड्रग्स तस्कर दंपति नेहा मानिकपुरी और मोहम्मद दिलशाद अंसारी के मुताबिक वे रायपुर में ब्राउन शुगर की डोर टू डोर सप्लाई करते थे। इस बात को जानकर पुलिस हैरत में है। पुलिस ने उनके पास से चार मोबाइल भी जब्त किए हैं। दिलशाद अंसारी ने लेकिन जो चौंकाने वाला खुलासा किया है, उसके मुताबिक रायपुर में कुछ नामी गिरामी स्कूल, कॉलेज और इंडस्ट्रियल इलाकों तक में ड्रग्स की डिमांड काफ़ी तेजी से बढ़ी है। इसके अलावा रायपुर से भिलाई और बिलासपुर तक इन ड्रग्स की सप्लाई हो रही है। पुलिस को संदेह है कि मोबाइल फ़ोन के जरिए ही उन्हें ड्रग्स की बुकिंग के लिए ऑर्डर मिलता था। पुलिस अब उनके मोबाइल कॉल डिटेल निकालने में जुटी है। रायपुर के एसपी विजय अग्रवाल के मुताबिक फिलहाल दोनों से पूछताछ जारी है।
शहर और देहात के लगभग 40 ऐसे लोग जो पूर्व में गांजे के मामलों में चालान किए गए, जिनकी ख्याति रही है कि ये गांजा बेचते हैं आदतन, और उनकी काउंसलिंग की गई। काउंसलिंग इसलिए आवश्यक है कि इसमें ज़्यादातर ऐसे लोग हैं जो अपंग हैं, दिव्यांग हैं या महिलाएं हैं और पारिवारिक परिस्थितियों की वजह से ये इस अवैध कार्य में लिप्त हैं। लगभग 40 के आसपास इस तरह से अवैध विक्रेता थे जिनके पास सामान तो नहीं मिला है, परंतु उनकी आम ख्याति रही है। इसमें महिलाएं भी थी, दिव्यांग भी थे और उन सभी को समझाइश दी गई है।